Welcome back to the channel. So आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं लोगोज़, जो भी हमारे, जैसे आपको स्क्रीन पे क्रोम का लोगो दिख रहा है, तो हम डिफरेंट लोगोज़ पे डिस्कस करेंगे, जैसे कौन सा लोगो सही है, कौन सा लोगो गलत है। और लोगोज़ की कैटेगरी में आप देखेंगे जो आपके इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के लोगो हैं वो भी देखेंगे आप। इन प्लस ऑफ this आपके कुछ फूड चेन के लोगोज़ हैं, प्लस हम कुछ मैस्कॉट्स भी डिस्कस करेंगे जो नेक्स्ट ईयर के एग्ज़ाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है और इस साल जो एग्ज़ाम्स आने वाले हैं डिज़ाइन के, जैसे अभी एनआईडी का एग्ज़ाम है दिसंबर में और uceed एंड NIFT भी आने वाले हैं। तो NIFT के एग्ज़ाम्स में बेसिकली बात करें तो उसमें ऐसे diagram based exam, diagram based question तो नहीं आते हैं NIFT का, चाहे बी डेस हो, एम डेस हो, एम एफ एम हो, बी एफ टेक हो या फिर एम एफ टेक हो, बट उसमें थ्योरेटिकल फॉर्म में क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं और एब्रीवेशन पूछ ली जाती है, मतलब फुल फॉर्म आपसे पूछ लिए जाते हैं। Rest when coming to UCEED and NID, उसमें तो डायग्रामेटिक भी आपसे पूछा जाता है और एब्रीवेशन बेस्ड भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट लोगो ये रहा हमारा, देख सकते हैं ऑरेंज कलर का लोगो है, बहुत कॉमन है, एक वॉच ब्रांड है ये। ये लोगो है हमारा फास्ट ट्रैक का, फास्ट ट्रैक का लोगो है ये ऑरेंज कलर का। नेक्स्ट लोगो है हमारा ये, ये हमारा एक बैंकिंग है, बैंकिंग चेन है, तो एक बैंक का लोगो है ये, ध्यान से देखिए, गवर्नमेंट बैंक है ये। सो ये जो लोगो है एक की होल जैसा बना हुआ है और ब्लू कलर का लोगो है ये, ये है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का लोगो। नेक्स्ट लोगो जो है ये रहा, ये एक पेट्रोलियम चेन है, उसका लोगो है, अगर गेस किया हो, बहुत ही फेमस, बहुत ही पुराना पेट्रोलियम चेन है, ये है हिंदुस्तान पेट्रोलियम का लोगो। तो प्लीज़ याद रखिएगा कि अगर सर्कल में है और सर्कल आपका डार्क ब्लू कलर का है और it's a type of M, अगर आप ध्यान से देखें तो it's a type of, मतलब it's a type of fall, तो ये हिंदुस्तान पेट्रोलियम का लोगो है। नेक्स्ट लोगो ये रहा, ये कार ब्रांड का लोगो है, अगर गेस कर सकते हैं तो प्लीज़ गेस करिए। ये जो लोगो है ये कार ब्रांड का लोगो है, फोर्ड, फोर्ड का लोगो है ये। बीच में यहाँ पे फोर्ड लिखा होता है वाइट सिल्वर कलर से, तो वो यहाँ से हटा दिया गया है क्योंकि अगर लिख देंगे तो आप लोग को पता ही चल जाएगा। नेक्स्ट लोगो ये रहा हमारा, ये हमारा एक तरह का जैसे आ, मेल बॉक्स होते हैं ना हमारे, जीमेल हो गया, याहू हो गया, तो उसी में से एक मेल बॉक्स की ही चेन है ये, उसका लोगो है ये ब्लू कलर का। ये है ड्रॉप बॉक्स का लोगो। तो प्लीज़ ये लोगोज़ याद रखिएगा, जैसे कुछ पुराने लोगो हो जाते हैं जो हम यूज़ में नहीं होते हैं हमारे, तो हम उस उनसे इतना यूज़ टू नहीं होते हैं, तो बट प्लीज़ आपके एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से तो इम्पोर्टेंट हो जाता है because पूछ तो वो कुछ भी सकता है। तो ये है ड्रॉप बॉक्स का लोगो। नेक्स्ट ये रहा, ये हमारा अगर देखें तो रेड कलर का सर्कल है, उस पर ऑरेंज कलर का सर्कल ओवरलैप कर रहा है।
ये एक जैसे हमारे कार्ड्स होते हैं ना, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, तो उस कार्ड चेन में से ये एक LOGO है और ये LOGO है मास्टर कार्ड का। तो प्लीज़ याद रखिएगा, अगर रेड सर्कल को ऑरेंज सर्कल ओवरलैप कर रहा है तो वो मास्टर कार्ड का LOGO है। नेक्स्ट है ये येलो कलर का सर्कल है, उसके ऊपर रेड कलर का वेव है। ये एक चिप्स का चेन है, चिप्स जो आप मंचिंग के लिए यू खाए जाते हैं ना चिप्स, उसका चेन है ये। और ये है लेस, लेस का LOGO है ये। तो प्लीज़ याद रखिएगा, यहाँ पे अगर विजुअल होता, ऐसे रेगुलर होता, तो यहाँ पे बीच में L A Y S white colour से लेस लिखा होता है। नेक्स्ट LOGO ये रहा, ये मोस्टली लोगों ने गेस कर लिया होगा, मोस्टली मोस्टली लोगों ने गेस कर लिया होगा। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही किया, ये एडिडास का LOGO है। नेक्स्ट is ये रहा। नेक्स्ट जैसे आपको दिख रहा है रेड कलर का है, अंदर रेड कलर से जैसे सनरेज होती हैं वैसे जा रहा है, येलो कलर का है। तो आप में से मोस्टली लोगों ने ये भी गेस कर लिया होगा, ये शेल का LOGO है। नेक्स्ट LOGO है हमारा ये, ये एक लैपटॉप चेन का, लैपटॉप ब्रांड का LOGO है। इसमें बीच में जो स्पेस आपको खाली दिख रही है ना, यहाँ पे वो ब्रांड नेम लिखा होता है। और आपने अगर गेस कर लिया है तो सही गेस किया है, ये एचपी का LOGO है। यहाँ बीच में एचपी इटैलिक में लिखा होता है सिल्वर कलर से। नेक्स्ट LOGO है ये रहा हमारा, क्लाउड शेप में है और इंटरनेशनल कॉलिंग के लिए प्रीवियसली बहुत यूज़ होता था। अभी तो अभी तो खैर जूम और इतनी सारी चीज़ें आपकी व्हाट्सएप वीडियो कॉल और गूगल कॉलिंग ये सब एक्टिव हो चुका है, तो ये थोड़ा सा कम हो गया अभी। एंड this is Skype, बीच में स्काइप लिखा होता था, याद है, वाइट कलर से। सो ये स्काइप का LOGO है। नेक्स्ट LOGO ये रहा, ये हमारी कार चेन का LOGO है, कार्स, कार ब्रांड है ये, मोस्टली गेस तो सही किया है। ये है बेंटले का, सॉरी मिनी कूपर का LOGO, मिनी कूपर का LOGO है ये। ब्लैक कलर का सर्कल विद जो फेरी विंग्स हैं इसके साइड्स में वो सिल्वर कलर के हैं, मिनी कूपर का LOGO है। नेक्स्ट is ये रहा, बहुत टीवी सी टीवी में एड में बहुत देखा है। करेंटली अभी जो आपके प्रोडक्ट्स आ रहे हैं उस पर हिंदुस्तान यूनिलीवर का ऐड आता है, तो ये LOGO जो है ये डाबर का LOGO है। तो प्लीज़ याद रखिएगा, ये जो है वो ट्रीज़ ब्रांचेस जो ट्रीज़ जो ट्री की ब्रांचेस जो है वो देखिए यहाँ पे एक सर्कल है, जैसे ह्यूमन बॉडी जैसे रिजेंबल कर रहा है और लीव्स, तो ये डाबर का LOGO है। नेक्स्ट is ये रहा, ये तो हमने एड्स में देखा है, चॉकलेट्स हैं, डेयरी प्रोडक्ट्स हैं इसके, dairy products in the form dairy powder वगैरह इसके रहते हैं।
एक मदर बर्ड है और वो टू बेबी बर्ड को फीड करा रहा है। ये लोगो नेस्ले का है। तो प्लीज़ याद रखिएगा ये सारे लोगोज अभी तो आ, जो आप अगर विजुलाइज़ कर रहे हैं तो अच्छी बात है, नहीं करना है तो प्लीज़ विजुलाइज़ करना शुरू कर दीजिए, आपके एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट लोगो ये रहा हमारा, ये हमारा टेलीकम्युनिकेशन ब्रांड का लोगो है। आपने बिल्कुल सही गेस किया, ये वोडाफोन का लोगो है। नेक्स्ट is ये एक परफ, जैसे हाथ से परफेक्ट होता है ना, तो वैसा ही लोगो है ये, कुछ हाथ से परफेक्ट करता हुआ। तो ये लोगो है, ये है पिरामल इंटरप्राइजेस का लोगो। तो प्लीज़ याद रखिएगा, पिरामल इंटरप्राइजेस का लोगो हाथ से जैसे परफेक्ट करते हैं वैसा लोगो है, प्योर ऑरेंज कलर में ये लोगो होता है, तो पिरामल इंटरप्राइज। नेक्स्ट ये रहा हमारा, ये हमारा क्लोथिंग ब्रांड है एक, प्लीज़ देख लीजिए, एक सेकंड का टाइम देते हैं उसके बाद हम डिस्कस करते हैं। क्लोथिंग ब्रांड बहुत फेमस क्लोथिंग ब्रांड है, मेंस अपैरल में डील करते हैं मोस्टली ये, and the brand is Peter England. तो प्लीज़ याद रखिएगा, ये फ्लैग का कलर प्लीज़ याद रखिएगा, ब्लू कलर का बीच में स्ट्रिप है, the wide strip, then up, up and down में जो गैप दे के स्ट्रिप्स हैं वो ग्रीन और रेड है, डार्क ग्रीन और red, and the logo is for Peter England. Next ये रहा आ, ओ, ऊपर अगर ऐसे ब्रेक डाउन करें तो आई का फॉर्म है ये, जो ऊपर सर्कल डॉट वाला है वो ओ ज़ीरो या फिर ओ शेप का है ब्लैक कलर में, और नीचे जो स्टिक है लाइन है ये रेड कलर की है, और ये लोगो है आपका ऑयल इंडिया का। तो प्लीज़ याद रखिएगा ओ, ओ और आई, इसको ऐसे भी लर्न करना है तो ऐसे भी लर्न कर सकते हैं, ऑयल इंडिया। नेक्स्ट ये रहा, देखिए तो ए बना हुआ है और रेड कलर में है, पर ए जो है वो प्रॉपर नहीं बना है, उसको कट कर दिया गया है एजेस से। एंड ये लोगो है आपका मित्सुबिशी मोटर्स का, मित्सुबिशी मोटर्स का ये लोगो है जो ए फॉर्म में है, बट इसको साइड से कट कर दिया गया है और बीच में गैप दिया गया है। नेक्स्ट लोगो ये रहा हमारा, आ, हम सब मूवीज़ देखने जाते हैं ना, तो बस एक मूवी, मूवी थिएटर का ही ये लोगो है, ध्यान से देख लीजिए। ये लोगो है आपका पीवीआर का। मूवी देखते हैं, बुकिंग करते हैं, पर लेकिन कभी लोगों पे ध्यान नहीं देते हैं, तो इसीलिए कह रहे हैं अगर विजुलाइज आपने कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर कहीं कहीं मिस हो रहा है, कहीं कहीं गैप हो रहा है, तो प्लीज़ विजुलाइज करना फिर से स्टार्ट कर दीजिए। नेक्स्ट ये रहा, ये जो लोगो है जैसे गोल्डन टिकट जैसा ये दिख रहा है, ये गोल्डन टिकट है आईएमडीबी का लोगो, तो प्लीज़ ये भी याद रखिएगा, माइन्यूट माइन्यूट चीज़ें हैं, गोल्डन टिकट या आईएमडीबी का लोगो है। नेक्स्ट is ये रहा एक स्माइल सा फेस और ऑरेंज कलर से एक गो, एक आउटर लेयर इसकी बनी हुई है। ये लोगो है आपका अली बाबा का। अली बाबा सबने सुना है ना, अली बाबा साइट नहीं जिसने सुना है प्लीज़ एक बार साइट पे जाके देख लीजिएगा। ये सब माइन्यूट चीज़ें हैं, माइन्यूट माइन्यूट जो हम सब देखते हैं, बट वही है ना कि इतना ध्यान नहीं देते तो याद नहीं रहता है। तो ये अली बाबा का लोगो है। नेक्स्ट ये रहा फ्लाइंग बर्ड, जो अगर जो बर्ड का नाम है वही इस लोगो का नाम है। तो बर्ड अगर आपने आइडेंटिफाई कर लिया तो बहुत अच्छी बात है। The bird is Kingfisher and the logo name is also Kingfisher.
नेक्स्ट ये रहा, ये तो हम सब जानते हैं, मोस्टली हम मोस्टली हम लोग स्पेक्ट्स कैरी ही करते हैं। स्पेक्ट्स कई लोगों को टेस्टेड भी होते हैं, कई लोग फॉर the fashion carry करते हैं। सो ये लोगो है लेंस कार्ट का। नेक्स्ट लोगो ये रहा आपका, ये आपका एयरलाइन चेन है। प्लीज़ आप एक मिनट का टाइम ले लीजिए, then we will discuss further. आप में से मोस्टली ने गेस ही कर लिया होगा, ये लोगो है आपका विस्तारा का, विस्तारा का ये लोगो है। नेक्स्ट ये रहा, एच बना हुआ है, ध्यान से अगर देखें तो, पर थोड़ा सा वाइड है। इलेक्ट्रॉनिक ब्रांड में ये आता है आपका, और ये लोगो है आपका हेवेल्स का। एच बना हुआ है डार्क रेड कलर में, इलेक्ट्रॉनिक ब्रांड एंड हेवेल्स का लोगो है ये। नेक्स्ट लोगो ये रहा, अगेन कमिंग टू, अब now coming to coffee kitchen. जितनी आपके कॉफ़ी ब्रांड्स होते हैं ना, जैसे स्टारबक्स हो गया, then coming to, अभी तो नाम नहीं लूँगी क्योंकि अभी बहुत सारे अभी आपको लोगोज ही दिखने वाले हैं। तो ये है कैफ़े कॉफ़ी डे का लोगो, तो प्लीज़ इसको देख लीजिए ध्यान से। डार्क रेड कलर का है, कॉमा जैसा, बट यहाँ पे एजेस साइड्स जो हैं वो स्क्वायर बॉक्स जैसी हैं, तो कैफ़े कॉफ़ी डे का लोगो है ये। नेक्स्ट is this circle है, सर्कल में भी डिफरेंट डिफरेंट कलर्स हैं, जैसे सर्च बॉक्स होते हैं ना अभी हमारे गूगल क्रोम, वैसे ही सर्च बॉक्स था ये एक टाइम में। Yellow, red, purple, blue, green, और ये लोगो है आपका पिकासा का, तो प्लीज़ इसको भी याद रखिएगा, ये पिकासा का लोगो है। नेक्स्ट लोगो ये रहा, ये आपका कम्युनिकेशन इंडस्ट्री का लोगो है। अगर ना एग्जैक्ट नेम बोल दूँगी तो, तो लोगो ही आइडेंटिफाई हो जाएगा। ये लोगो है हमारा फिल्म एंड टेलीविज़न इंस्टीट्यूट का। जैसे फा हिंदी में होता है ना, तो वैसे ये देखिए फा बना हुआ है बट साइड से कट है और ऊपर ये एक ही मात्रा लगी हुई है हिंदी में। तो फिल्म एंड टेलीविज़न इंस्टीट्यूट का लोगो है ये, प्लीज़ याद रखिएगा। नेक्स्ट लोगो ये रहा, आ, ये जो हमारी होटल्स होते हैं ना, होटल्स होटल्स, तो उसी का एक वन ऑफ the prestigious है होटल है ये, उसी का लोगो है ये। और ये है मौर्य होटल्स का लोगो। तो ऐसा नहीं है कि लोगोज़ लिमिटेड होते हैं कि सिर्फ आपके फूडिंग की फूडिंग चेन के आ सकते हैं, सिर्फ पेट्रोलियम चेन के आ सकते हैं, या सिर्फ क्लोथिंग चेन के आ सकते हैं, या सिर्फ इंटरनेशनल या नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के आ सकते हैं। लोगो आपसे किसी भी तरीके का पूछा जाता है। स्पेशली वो लोगोज़ पे ध्यान दीजिएगा जो टाइम के साथ पुराने होते चले जा रहे हैं। जैसे मौर्य होटल्स, ये लोगो जो है हार्डली ही शायद किसी ने देखा होगा, या देखा भी होगा तो शायद ही किसी के दिमाग में बैठा होगा। जैसे हम मैकडी जाते हैं तो हमें एम याद है कि McD is M. Burger King जाते हैं तो हमें पता है बर्गर किंग में बर्गर किंग लिखा होता है डार्क रेड कलर से। सो, ये रहा, ये छोटे छोटे लोगोज़ हैं कुछ जो आपसे डिस्कस किए जा रहे हैं। इन केस अगर एग्ज़ाम में कुछ आता है तो you are pre ready for all these things. Next is this, ये अगेन आपका एक होटल चेन का LOGO है, नमस्ते करता हुआ, ध्यान से देखें तो नमस्ते कर रहा है पर स्क्वायर बॉक्स में है, नीचे टच नहीं है बट स्क्वायर बॉक्स में है। और ये LOGO है आईटीसी होटल्स का। नेक्स्ट LOGO ये रहा हमारा, दो एरोज़ हैं और जो लोग दिल्ली में हैं उनको तो पता ही होना चाहिए, क्योंकि अगर आप मेट्रो से ट्रेवल करते हैं तो, तो ये LOGO हमने मेट्रो स्टेशन पे बहुत कॉमनली देखे हुए हैं। और ये LOGO है दिल्ली ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन का, बस के पीछे भी, जो दिल्ली में जो बसेस चल रही हैं उसके पीछे या साइड्स में जहाँ पे ब्रांडिंग होती है, ब्रांडिंग की जगह पे ये मेंशन होते हैं Delhi transport corporation. Next LOGO ये रहा हमारा, जैसे यूनिक आइडेंट यूनिक आइडेंटिफिकेशन नहीं होता है थंब प्रिंट का, वैसे ही दिख रहा है ध्यान से देखें तो। जैसे हम फ़ोन्स में भी, एंड्रॉयड फ़ोन्स में भी जब थंब लॉक लगाते नहीं है, फिंगर लॉक, तो फिर वो मल्टीपल मल्टीपल टाइम्स टच करने को बोलता है, तो वैसे ही कुछ है। और ये LOGO है आपका ट्रिन, और ये LOGO का नाम है ट्रिनबागो। ये commonwealthgames 2023 का LOGO है, तो प्लीज़ इसको याद रखिएगा। गेम्स के LOGOS भी पूछे जाते हैं आपसे। जो 2023 के commonwealthgames हुए थे उसका LOGO है ये, और इसको ट्रिनबागो बोला गया है, ट्रिनबागो। नेक्स्ट ये रहा। अब इसमें अगर हम देखें स्क्वायर बॉक्स है और लाइंस ओवरलैप कर रहे हैं और पूरा ब्लैक एंड वाइट में है ये। और ये LOGO है आपका एक्सपो मार्केटिंग का, जैसे अभी करंटली अभी आज, हाँ अभी दो एक दो दिन पहले नोएडा एक्सपो चल रहा था, इंटरनेशनल एक्सपो नोएडा में चल रहा था, वो ओवर हुआ है। तो उसी एक्सपो मार्केटिंग, जो एक्सपो मार्केटिंग होती है जिसमें इंटरनेशनल और नेशनल ट्रेडिंग वगैरह, एक्सपोर्ट इंपोर्ट्स होते हैं, विजिटर्स बाहर की कंट्रीज़ के आते हैं, अपनी कंट्रीज़ के सारी चीज़ें शो टेलीकास्ट की जाती हैं, फ्रॉम हैंडीक्राफ्ट्स टू फैशन, सारी चीज़ें। तो ये एक्सपो मार्केटिंग का LOGO है। नेक्स्ट रहा ये लीव्स के फॉर्म में है। The first leave is yellow, then red, then it is she she bluish type का कलर है ये। और ये LOGO है आपका बेंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट का। तो ये LOGO है आपका बेंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो ऐसा नहीं है, वही मैंने बोला ना कि कोई डायमेंशन फिक्स नहीं है कि LOGOS वो इतनी ही पर्सपेक्टिव में पूछ सकता है, LOGO वो किसी भी रेंज में पूछ सकता है आपसे। नेक्स्ट ये रहा वी। अगर ध्यान से देखें तो वी है, वी ही बना है और लाइट और डार्क ग्रीनिश कलर का कॉम्बिनेशन है। और ये LOGO है आपका वीडियोकॉन का। वीडियोकॉन हमारा इसमें टेलीविज़न और फ्रीज वगैरह भी आए थे बट सक्सेस नहीं हुए, इस वजह से अभी मार्केट में नहीं दिखते हैं। तो ये LOGO है आपका वीडियोकॉन का। नेक्स्ट ये रहा, अगर अ, सिंपल लैंग्वेज में बोले तो कलरफुल सनफ्लावर है और बहुत सारे लोग गेस नहीं कर पाएंगे, बट ये लोगो विप्रो का है, मतलब पुराना लोगो है ये, विप्रो का पुराना लोगो। तो ऐसा नहीं है कि करंट ही लोगो वो आपसे नया ही लोगो पूछ सकता है, शायद एग्जाम में वो आपको ये पिक्चर दे दे या पुराना पिक्चर दे दे और आइडेंटिफाई करने को बोले, तो नया पुराना आपको सब कुछ पता होना चाहिए। नेक्स्ट लोगो ये रहा हमारा, एक वी फॉर्म में है ये और अंदर जो है एक स्क्वायर या फिर डायमंड शेप का शेप बना हुआ है प्योर ब्लैक कलर में, और ये लोगो है आपका सेल का, steel authority of India limited, तो ये सेल का लोगो है। नेक्स्ट is ये पा बना है और अंदर डॉट है, एक बैंक है, गवर्नमेंट बैंक है, बिल्कुल सही गेस किया, ये पंजाब नेशनल बैंक का लोगो है। नेक्स्ट ये रहा है हमारे ऑर्गेनाइजेशंस, ध्यान से देखिए तो बाहर साइड लीव्स हैं, बीच में सर्कल पे सर्कल बना हुआ है और छोटे छोटे कॉन्टिनेंट्स दिखे हुए हैं। ये लोगो है आपका, सॉरी ये लोगो कौन सा है आपका, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा इस लोगो, ये कौन सा लोगो है, यूनिसेफ या फिर डब्ल्यू एच ओ, कौन सा लोगो है ये, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट ये रहा थ्री हैप्पी पीपल, ऐसा लग रहा है, मतलब क्योंकि जब हम इंजॉय करते हैं तभी हम हैंड्स को ऊपर ले, मतलब ऐसा, इस टाइप ऑफ विक्ट्री। तो ये जो लोगो है थ्री पीपल, फ्रंट वाला blue, then red, then green, ये लोगो है आपका नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का, ठीक है, नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का ये लोगो है। नेक्स्ट लोगो ये रहा हमारा, रेड कलर में है और it's a type of A जिसके हर एंड से एक लाइन अपने अपने पैटर्न में जा रही है और ये लोगो है infrastructure leasing and financial services का। नेक्स्ट लोगो जो है हमारा वो ये रहा, ग्रीन कलर में है और ये ब्लू कलर की एंडिंग है और अगर ध्यान से देखो आप तो आई आई और यहाँ पे भी कुछ है, पी जैसा लग रहा है, आई I P, तो इसका एब्रीवेशन और ये लोगो है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पैकेजिंग का, ठीक है। नेक्स्ट लोगो ये रहा, अभी हमने जो पहले डिस्कस किया था उसका आंसर है ये कि ये लीव्स के फॉर्म में है, बीच में सर्कल सर्कल और कॉन्टिनेंट्स दिख रहे हैं, ये यूनाइटेड नेशंस का लोगो है। नेक्स्ट ये रहा, लीव्स, अभी यहाँ पे देखो अटैच नहीं है और जैसे आपका मैकेनिकल व्हील होता है ना वैसा इमेज और बीच में I L O लिखा है, तो आपके एग्जाम में तो I L O ऐसा लिख के नहीं आएगा, यहाँ पे ये कवर ही होगा और ये इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का लोगो है। नेक्स्ट लोगो ये रहा, इसमें बीच में जहाँ पे आप ये अलग सा ब्लू सा कलर देख रहे हो ना, यहाँ पे उस ऑर्गेनाइजेशन का नेम लिखा हुआ था, that was उसको हाइड कर दिया गया है। और ये घर जैसा है वाइट कलर का, अगर आप ध्यान दे दो तो। और ये लोगो है आपका यूनेस्को का। प्लीज़ ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, नेशनल ऑर्गेनाइजेशन के Logos थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा क्योंकि एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट लोगो ये रहा हमारा, इसमें भी लीव्स हैं बट अटैच नहीं है, सर्कल है, कॉन्टिनेंट्स हैं और ये स्नेक जैसा बना है। अब कभी भी ऐसा लोगो आपको दिखे ना जिसमें एक वार्ड स्टिक है बीच में और उसमें स्नेक है, तो वो किसी मेडिकल फील्ड से रिलेट कर लीजिएगा उसको, मेडिकल फील्ड से ही रिलेट हो सकते हैं, इसलिए because snake का पॉइजन जो है वो मेडिसिन बनाने के यूज़ में आता है। और ये लोगो है आपका डब्ल्यू एच ओ का, world health organisation. Next logo ये रहा हमारा फियाट पैनिस, और ये सर्कल में ये लोगो है जिसमें बीच में ब्लू कलर से ये सीड्स जैसे हैं और यहाँ पे ड्रॉप है, एफ ए ओ लिखा हुआ है इसमें। और ये लोगो है फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन। आपके एग्जाम में जब आएगा तो यहाँ पे जो भी सिंबॉलिक लेटर्स में लिखा हुआ है ये सब नहीं होगा, तो आप लोगो प्लीज़ ध्यान से देख लीजिए। ये फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का लोगो है जिसमें बीच में सीड्स जैसी बनी हुई हैं। नेक्स्ट लोगो ये रहा हमारा, अगेन लीव्स जैसी हैं, सर्कल है, कॉन्टिनेंट्स हैं, बट यहाँ पे प्लस के साइन के साथ ये चेन कनेक्टेड है अगर आप ध्यान से देखो तो। और जैसे शिप में नीचे शिप को फंसाने के लिए नहीं यूज़ होता है, हार्बर्स में वो लगा हुआ है। तो ये लोगो है आपका इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, जैसे हमने डिस्कस किया था ना शिप में नीचे हार्बर में फंसाने के लिए यूज़ होता है, तो इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन का लोगो है ये। Next is this, a person is holding a baby, और ये सर्कल के अंदर है और साइड्स में आपके अगेन लीव्स जा रही है, लीव्स कनेक्टेड नहीं है। और ये लोगो है आपका यूनिसेफ का। तो ये Logos प्लीज़ याद रखिएगा और इनके एब्रीवेशंस भी प्लीज़ एक बार देख लीजिएगा। एब्रीवेशंस हम दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे, इसमें नहीं। नेक्स्ट is this, एक क्यूट सा पांडा है। तो ये पांडा जो है ये आपका जो, आ, जो रिप्रेजेंट करता है वो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ रिप्रेजेंट करता है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड। तो पांडा अगर एग्जाम में कभी भी दिखे तो वो आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन रिप्रेजेंट करता है वो world wild life fund represent करता है, जिसकी आप, जिसका अगर आप शॉर्ट फॉर्म लोगे तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है। नेक्स्ट is this, इसमें ये पूरा सर्कल में था, बट सर्कल में जब पिक्चर हम ले रहे थे तो ऑर्गेनाइजेशन नेम आ रहा था। तो यू शेप में ये पिक्चर थी जिसमें सर्कल के सर्कल था और एक सर्कल था जो आधा है और कॉन्टिनेंट शो हो रहे हैं। ये लोगो है आपका इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का। अब सर्कल से आपको समझ आ ही गया होगा कि यहाँ पे फंड लिखा था एफ यू एन और मॉनेटरी, तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का ये लोगो है। नेक्स्ट is this, अगर आप देखो तो यू शेप में सर्कल्स, सेमी सर्कल्स हैं जो कि जॉइंट नहीं है आपस में, और ये लोगो है U N I D I R का, the United Nations Institute for Disarmament Research, तो ये इसका लोगो है। नेक्स्ट is this logo, बीच में एक पर्सन है और दोनों तरफ से हाथ उसको सिक्योर कर रहा है। और अगेन जो लीव्स आउटर उसमें शो की गई हैं वो जॉइंट नहीं है। और ये LOGO है U N, U N H, U N H C R का, United Nations High Commissioner for Refugees का ये LOGO है, U N H C R. Next is this, ये हमने पहले भी डिस्कस किया था कि कॉन्टिनेंट्स हैं बीच में और ये LOGO, सॉरी ये हमने पहले नहीं डिस्कस किया, सॉरी सॉरी जो हमने पहले डिस्कस किया था उसमें लीव्स जो थी वो जॉइंट थी, इसमें लीव्स जॉइंट नहीं है, तो प्लीज़ इन दो लोगों में कंफ्यूज मत होइएगा। और इसमें अगर आप देखो तो इसमें कॉन्टिनेंट्स, अ, जो हैं वो ज़्यादा क्लोजली शो हो रहे हैं और सर्कल भी ज़्यादा वाइड है। ये LOGO है आपका यूएनओ का, United Nations Organisations. Next is this, इसमें बीच में नाम लिखा था इसलिए नाम छिपा दिया गया है, ये हमने पहले डिस्कस किया था शायद, जिसमें लीव्स बनी हुई है और मैकेनिकल व्हील है आपका, और ये LOGO है आईएलओ इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। सो अगर इस फॉर्म में भी आ सकता है कि बीच से नाम हटा दे क्योंकि यहाँ पे आईएलओ लिखा था, तो प्लीज़ मैकेनिकल व्हील कंसिडर करिएगा। अगर मैकेनिकल व्हील जैसा कुछ दिख रहा है तो वो आईएलओ का LOGO है, international labour organisation. Next is this, mascot से स्टार्ट हो चुके हैं। ये Mascot हमारे पेरिस 2024 commonwealthgames के हैं और सॉरी olympics के हैं, और इनका जो Mascot है ये, इनका Mascot का नेम है Phryge, Phryges, P H R Y G E S, Phryges. ये फ्राइजेस हैं जो पेरिस, पेरिस olympics 2024 के Mascot हैं। और अगर इसमें ध्यान से देखें तो सबसे इजी तरीका आपको आइडेंटिफाई करने का ये बता सकती हूँ कि एक फ्राइज जो है उसके पैर पे, अ, अटैचमेंट लगा हुआ है, उसका एक लेग रिप्लेसमेंट पे है और अटैचमेंट लगा हुआ है, लेग यहाँ पे नहीं है। तो आप इसको ऐसे भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। प्लीज़ नाम याद रखिएगा, फ्राइजेस। नेक्स्ट Mascot ये रहा, ये nationalgames जो हुए थे उसका Mascot है, ये बुल जैसा लग रहा है और इसको मोगा बोला गया था। ये थर्टी सेवेंथ nationalgames जो हुए थे और ऑर्गेनाइज़ किया था इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने, और उसका जो Mascot है आपकी स्क्रीन पे है, और इसका जो ऑफिशियल नेम है, क्योंकि हर Mascot को ऑफिशियल नेम होता है, और इसका नेम है मोगा। नेक्स्ट Mascot ये रहा हमारा। इसका अगर आप थोड़ा सा भी जूम करोगे ना, इसमें नाम दिख रहा है वेरी क्लियरली। तो एक डायनासोर है और एक तो सैलमन है। तो इसको जो, इनको जो ऑफिशियल नेम दिया गया है वो, इसको जो नाम दिया है वो है क्राकूसेक और इसको सैंड्रा। और ये यूरोपियन गेम्स 2023 में शोकेस हुए थे mascots, official mascot European games 2023 के हैं ये। ये है क्राकूसेक जो एक डायनासोर है, और एक सैलमन, सैलमन का नेम है सैंड्रा। तो ऑफिशियल नेम्स मैस्कॉट्स के इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट is ये रहा हमारा जो commonwealthgames हुए थे बर्मिंघम में 2022 में, उसका Mascot, और इस Mascot को नाम दिया गया था Perry the Bull. Perry the Bull commonwealthgames 2022 जो कि बर्मिंघम में हुए थे, उसका ऑफिशियल Mascot है ये।
Next is this again commonwealth games 2023। अगर आप टर्टल को ध्यान से देख रहे हो तो हमने ये डिस्कस किया था त्रिनबागो, जो आइडेंटिफिकेशन, यूनिक आइडेंटिफिकेशन वाला थंब वाला हमने डिस्कस नहीं किया था एंड्रॉयड फ़ोन में थंब, वही उसका ये कॉमनवेल्थ गेम्स 2023 का जो ऑफिशियल Mascot वो ये टर्टल है, अगर आप देख रहे हो तो। और इसका जो ऑफिशियल नेम है वो है कोकोइया द लेदर बैक टर्टल, कोकोइया द लेदर बैक। अगर पीछे ध्यान से देखिए तो लेदर जैसा वर्क दिख रहा है, इसलिए इसको द लेदर बैक टर्टल बोला गया है। और कॉमनवेल्थ गेम्स में एक चीज़ और ध्यान दे दीजिएगा, अगर वी शेप में ये LOGO आए ना तो भी ध्यान दीजिएगा, साइड्स इसकी रेड कलर की है, बीच में ब्लैक कलर है। अगर सिर्फ ये LOGO आता है तो ये भी कॉमनवेल्थ गेम्स 2023 का LOGO है। नेक्स्ट इज दिस अलोइन, ये जो LOGO, ये सॉरी, ये जो Mascot है आपका, ये Mascot है नेशनल गेम्स 2022 का, जिसको नाम दिया गया था savage, S A V A J, savage. National games 2022 का ऑफिशियल Mascot था ये। नेक्स्ट इज़ ये, अ, जो है ये लॉर्ड हनुमान, अ, मतलब लॉर्ड हनुमान जी से इंस्पायर हुआ Mascot है और इस Mascot का नाम भी लॉर्ड हनुमान जी है, मतलब लॉर्ड हनुमान है। और ये एशियन एथलेटिक्स चैम्पियनशिप 2023 का ऑफिशियल Mascot है, जो कि थाईलैंड में हुए थे 12 जुलाई को, अभी इस साल 2023 में। तो एशियन एथलेटिक्स चैम्पियनशिप 2023 का official mascot is Lord Hanuman. Next is this, आपको इसमें से बताना है कि कौन सा, अ, जो LOGO है वो सही है और कौन सा LOGO गलत है। तो यहाँ पे दो तरीके से कोका कोला लिखा हुआ है, अगर आप ऊपर देख रहे हैं और नीचे देख रहे हैं, डिफरेंस यहाँ पे देखिए सी की एंडिंग में है, यहाँ पे सी एंड नीचे हो रहा है, यहाँ पे सी एंड ऊपर, यहाँ पे सी एंड नीचे। और जो करेक्ट कोका, कोका, कोका कोला का, सॉरी, और जो करेक्ट कोका कोला का LOGO का नेम है वो ऊपर वाला है, जिसमें सी फर्स्ट सी नीचे टेल एंड कर रहा है और सेकंड सी ऊपर टेल एंड कर रहा है, जो एल को ओवरलैप करके ले जा रहा है। नेक्स्ट LOGO ये रहा, दो तरीके का, सैमसंग और सैमसंग, इसमें से कौन सा करेक्ट है? इसमें ए जॉइंट है, इसमें ए जॉइंट नहीं है। तो जो करेक्ट LOGO है वो ये वाला है जिसमें ए का बीच वाला, अ, लाइन जॉइंट नहीं है, that is the correct LOGO for Samsung. Next is this H P and H P, एक में तो, अ, ऐसे लिखा हुआ और एक में इटैलिक लिखा हुआ है। तो जो करेक्ट LOGO है वो फर्स्ट वन है जिसमें नॉर्मल ये एच पी लिखा हुआ है, सेकंड वन नहीं है। तो अगर ये टिल्ट आपका, अ, दिस वन राइट साइड है, this is the correct LOGO of H P. Next is this Puma. Puma में हमने बहुत सारे लोग, आप लोग तो बहुत सारे लोग शॉपिंग भी कर रहे होंगे, किसी ने अभी पह-, अ, एक कुछ भी अप-, शायद प्यूमा का आपके आसपास भी कुछ रखा होगा, बट हमने शायद कभी लोगों पे इतना ध्यान नहीं दिया है, तो आज ध्यान दे देते हैं। टाई जो इसमें, अ, जो, अ, चीता है वो राइट साइड से है कि लेफ़्ट साइड से है लोगों में, तो प्यूमा का जो चीता है वो आपका लेफ़्ट राइट साइड वाला करेक्ट है, तो राइट साइड वाला चीता जो है वो करेक्ट है, लेफ़्ट साइड वाला रॉन्ग होगा। प्यूमा का नेम ए जहाँ पे एंड हो रहा है उसके ऊपर चीता का फॉल आएगा।
नेक्स्ट LOGO ये रहा, ये LOGO है हमारा ट्विटर का। कौन सा LOGO सही है, कौन सा LOGO गलत है? क्या ट्विटर का जो बर्ड था उसका आई था कि नहीं था? तो ट्विटर का जो बर्ड था उसका आई नहीं था, तो जो करेक्ट LOGO है वो ये वाला है जिसमें आई नहीं है। नेक्स्ट LOGO हमने डिस्कस किया था Burger King, Burger King, Burger King, इसमें सब कुछ सेम है, बट आप ये सर्कल देखो, ये ऐसे एंड हो रहा है और ये ऐसे एंड हो रहा है। लेफ्ट और राइट वाला अगेन सेम चीज़ है। तो जो करेक्ट LOGO बर्गर किंग का है वो this one है, जिसमें सर्कल आपका, अ, शुरू हो रहा है किंग, किंग के जी के नी, किंग के जी के नीचे से शुरू हो रहा है और ऊपर एंड हो रहा है। That this is the correct logo. Differentiate logos भी आते हैं आपके एग्जाम्स में। नेक्स्ट मर्सिडीज बेंज, कौन सा LOGO करेक्ट है, कौन सा LOGO रॉन्ग है? गेस तो कर लिया होगा, तो चलिए डिस्कस करते हैं। बेंस का फर्स्ट वन LOGO करेक्ट है, जिसमें ये, अ, वी जो है फॉल we है, मतलब वी तो ऐसे बनता है ना जैसे नीचे बना हुआ है, बट इसको फॉल, बट इसको अपराइट कर दो, इसको ऊपर कर दो, जैसे ये है, ये उल्टा वी है ना, उल्टा V, let's take it easy, उल्टा वी, तो मर्सिडीज बेंज का LOGO इज उल्टा वी। नेक्स्ट is aerial, यहाँ पे एरियल और रेडिश कलर में है, यहाँ पे ग्रीन कलर में है। तो जो एरियल करेक्ट है, करेक्ट LOGO है एरियल का, वो है फर्स्ट वन, जिसमें एरियल का, अ, जो, अ, ऊपर जो पै-, पैटर्न दिया हुआ है वो ग्रीन कलर का है और जो नेम है वो रेडिश कलर में है। नेक्स्ट is क्रोम। क्रोम का अगर हम डिस्कस करें तो यहाँ पे जो सर्कल स्टार्ट हो रहा है वो रेड ग्रीन येलो है और इस साइड जो सर्कल है वो आपका ग्रीन रेड येलो है। तो जो करेक्ट, अ, कलर, अ, क्रोनोलॉजी है क्रोम के LOGO की वो सेकंड वाली है, green red yellow. Green red yellow is the correct colour chronology for the Chrome. Next ये रहा होंडा का हमारा LOGO है, ये एच यहाँ पे डाउन साइड है और यहाँ पे एच अपर साइड है। तो जो होंडा का करेक्ट LOGO है वो आपका फर्स्ट वन है जिसमें एच का फॉल आपका डाउन साइड है। नेक्स्ट LOGO हमारा एंड्रॉयड का है। एंड्रॉयड में अगर आप ध्यान दो तो LOGO तो दोनों के सेम है, बस नीचे जो लिखा हुआ है डिफरेंस वहाँ पे आया हुआ है, अगर आप ध्यान से देखें तो। तो, अ, यहाँ पे जो एंड्रॉयड का जो करेक्ट LOGO है वो, अ, LOGO है आपका फर्स्ट वन, फर्स्ट आपका करेक्ट LOGO है। ए में गैप है, N D R O I, फिर डी यहाँ पे क्लोज नहीं है, तो एंड्रॉयड ये फर्स्ट वाला LOGO करेक्ट LOGO है। और इसके ईयर्स पे भी, अ, सर्कल क्लोजिंग नहीं है, इसके ईयर्स पे देखो आप तो सर्कल क्लोज हो रहा है, यहाँ पे सर्कल क्लोज नहीं हो रहा है। नेक्स्ट LOGO फिला, फिला का LOGO है ये F I L A, F I L A. ध्यान से देखिए तो कलर यहाँ पे चेंज हो रहा है, फर्स्ट लाइन ब्लू है, रेस्ट एफ जो है रेड है, यहाँ पे फर्स्ट लाइन रेड है, रेस्ट एफ जो है वो ब्लू है। तो करेक्ट LOGO जो फिला का है वो है सेकंड वन जिसमें फर्स्ट लाइन रेड है, रेस्ट एफ ब्लू है।
Next is Oreo biscuits, हम सब खाते हैं Oreo ice cream, Oreo shake. कौन सा ओरियो करेक्ट ओरियो है, इतना ध्यान तो कभी दिया ही नहीं, आज दे लेते हैं, कोई बात नहीं। तो जो करेक्ट LOGO है ओरियो का वो है second one, O R E O. थोड़ा ओ जो है वाइड है, आर भी वाइड है, ई भी वाइड है, ओ लास्ट ओ जो है वो थोड़ा सा दबा हुआ है, थोड़ा सा सिंक्रोनाइज है। तो second one is the correct one. Next is Airbnb. Airbnb का ये रहा ए और ये उल्टा ए, तो कौन सा ए सही है एयरबीएनबी के LOGO में? एयरबीएनबी के LOGO में जो सही ए है वही सही है, मतलब जिस तरह हम ए को लिखते हैं वही करेक्ट है एयरबीएनबी का LOGO। नेक्स्ट LOGO है हमारा के एफ सी का, कभी इतने ध्यान से तो देखा ही नहीं। चलिए, ये माइन्यूट माइन्यूट ऑब्जर्वेशंस होती हैं आप लोगों के एग्जाम में, when coming to design exams specially. K F C के LOGO में चलिए देख लेते हैं। ये रहे हमारे the man representing K F C और ये रही के एफ सी के, के एफ सी। तो जो करेक्ट LOGO है हमारा वो फर्स्ट वन है द के एफ सी, और हेयर्स हो गया, स्पेक्स हो गया, मुस्टैच हो गया, तो ये जो है ये करेक्ट LOGO है आपका के एफ सी का। Next is N B C. N B C का करेक्ट LOGO कौन सा है? कलर्स भी यहाँ पे, कलर्स तो यहाँ पे दोनों के सेम है, बट माइन्यूट सा डिफरेंस है कि यहाँ पे पर्पल वाले में गैप है वी शेप में, बट यहाँ पे जो पिंकिश है, सॉरी कलर थोड़ा सा गड़बड़ हो गया होगा, बट जो, अ, ये पिंकिश फॉल में हो रहा है कलर, इसमें वी का गैप है। तो जो करेक्ट LOGO है आपका वो सेकंड वन है, जिसमें आपका पर्पल में, अ, गैप हो रहा है वी शेप में, ये आपका करेक्ट LOGO है एन बी सी का। नेक्स्ट इज़ रिबॉक। रिबॉक का कौन सा LOGO करेक्ट है? ये रहा फर्स्ट वन, ये रहा सेकंड वन। एरो फर्स्ट में लेफ्ट साइड से है, सेकंड में राइट साइड से है। जो करेक्ट LOGO है रिबॉक का वो है फर्स्ट वन, जिसमें आपका कट जो है, जो आपका स्ट्राइक हो रहा है वो आपका लेफ्ट साइड से हो रहा है। नेक्स्ट इज टेस्ला। टेस्ला का LOGO देख लीजिए ध्यान से, फिर हम डिस्कस करते हैं। इसमें अगर आप देखेंगे तो इसके अल्फ़ाबेट्स में डिफरेंस है, जो इस, अ, अल्फ़ाबेट्स जैसे ई यहाँ पे जॉइंट नहीं, यहाँ पे जॉइंट है, ए यहाँ पे जॉइंट नहीं, यहाँ पे जॉइंट है। तो जो करेक्ट LOGO टेस्ला का है वो सेकंड वन है, जिसमें ई जॉइंट नहीं है और ए जॉइंट नहीं है। सो, ये रहे हमारे, ये रहा कोस्टा कॉफ़ी का हमारा LOGO। Since 1971, since 1971 difference कहाँ है? ये कॉफ़ी बीन्स में, ध्यान से देखें यहाँ पे कॉफ़ी बीन्स अलग-अलग स्प्लिट है, यहाँ पे कॉफ़ी बीन्स ओवरलैप हैं। तो जो करेक्ट LOGO कोस्टा कॉफ़ी का है वो है सेकंड वन, जिसमें कॉफ़ी बीन्स ओवरलैपिंग है। सो, ये कुछ हमारे इंपॉर्टेंट LOGOS, Mascots और हमने LOGOS में डिफ्रेंसिएशन भी कर लिए हैं। सो आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। और, अ, ब्रांड एम्बेसडर्स की वीडियो भी पड़ी हुई है चैनल पे, लिंक आपको अभी स्क्रीन पे दिख रहा होगा अपनी, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। और जल्द ही हम और भी बहुत सारे वीडियोस के साथ आने वाले हैं। Thank you for watching the channel, thank you so much.